प्रेंड्स असलाम लेकूम मैं हूँ सुब्याताविश और आप देख रहे हैं माय यूट्यूब चैनल जी आज जो मैं माक साथ के दिने लाए हूँ वह है चामल के आटी का जी चामल के आटी के वैसे तो बहुत से फवाइब हैं एंटी एजिंग होता है बहुत ही अच्छे आपके रिजल्ट होते हैं वाइटनिंग है लेकिन आज जो मैं आपके दिने लाए हूँ यह इस से आपके इसकिन पर जो डर्ट मैल और जो इसकिन अलग-अलग टोंस में हो जाती है फेस की वह इस से ठीक हो जाएगी अगर आप इसंधिने इसंगारेंगे तो चलें आपके बास नहीं हो तो आप पीस लें या पिस अमारे मिल जाता है राम से बादार से यह है बेकिंग पॉडर पॉडर आपको लेना है दो चुटके यह है योगर्ट दही यह है अर्कि गुलाब यह ग्लिस्ट्रीन यह है बाटर पानी आपके जरूरत के साफ से हम डालेंगे चले शुरू करते हैं, चावल का आटा लिया हमने, इसमें हमने डाला, बेकिंग पॉर्डर, बेकिंग पॉर्डर यो बारे में सब जानते हैं कि ये मेल इस तरह से आपके स्किन से साफ कर देता है, हाफ चम्चे, योगर्ट, थोड़ी सी ग्लेसरेन, और अर्के गुलाब, अर्के गुलाब के फाइदे कौन नहीं जानता है, और गर्मियों में तो जितने जादा इसके फाइदे हैं, ने किसी चीज़ के नहीं, एक चम्चा, अर्के गुलाब, खूल के डाल देता हैं, इसमें थोड़ासा पाण ही डालेंगे, अगर हमें जरूरत होगी तो हम और डाल लेंगे, जितने आपके रिक्वाइनमेंट होगे, यह अच्छा सा पेस सा बन जाए, ऐसा कि यह आपकी स्किन पर, अच्छी तरह लग जाए, यह देखें, बिल्कुल इस तरह से तेज़ बन जाएगा, आप देख सकते हैं, बिल्कुल ऐसा लग रहा है, वाइटनिंग मास, इसका रिज़र्ट बहुत अच्छा आएगा, आप इसे ट्राइ करें, इसे लगाएं, आपके जितने भी चेहरे पे, एक्सेस, जो डर्ट है आपके चेहरे पे, जिसी विज़ से सकिन खराब हो रही है, पिमपल्स हो रहे हैं, इससे बहुत आपको फर्क पड़ीगा, इसको ट्राइ जरूर करिएगा, दौाओं में याद रखिएगा, चैनल को लाइक और सब्सक्राब करना ना भूलिएगा, देख लें आप इसको अच्छी तरह, फिर म